कराह रही है मानवता आतंक वाद मिटाने को भारत भी तयार खड़ा है आतंकी निप्ताने को जब भी बड़ा है पाप धरा पर हमने ही बोजो उतारा है हम राम कृष्ण के वनसज है जिसने रावण और कंस को मारा है आधर्णिय सभापती महोदय प्रेडायक मंडल एवं बहा सब्ध्य एक द्रिल विरोदा भासुत्पन होता है क्योंकि या तो इस सब्ध्य की महत्ता और प्रसंगिक्ता का कोई अर्थ नहीं और यदियार्थ है तो हम सुरक्षबल मानव नहीं अर्थात जिस मानव धिकारों की वेदी पर अस्रित होकर पथरवाज लक्सलवाद उक् सब्ध्वन सकारी कांडों पर मौन क्यों हो जाते हैं महोदय प्रसिछर काल से हमें एक गोली एक दुस्मन जिसकी पहल उसकी जीत जैसे प्रेणा दायक पंक्ती स्वरूप गुरु मंत्र दिये जाते हैं परमतु वास्तविक्ता तो यह है कि मानव अधिकारों के अनुपाल चलती है मानवता का स्तित्व खत्रे में पढ़ जाता है वह अपना अस्तानती स्थापित करने के लिए स्वरूप श्रक्षा बलों की तैनाती की जाती है ऐसे कठीन परिस्तिती में मानव अधिकारों का अनुपालन करते हुए आतनकवाद यह उनुगरवाद के विरुत मानव अधिकारों के अनुपालन का ही नतीजा है कि पश्चिम बंगाल के एक छोटे से गाउन नकसलवाडी से सुरूआ नकसलवाद हमारे देश के 240 जिलों में फैल चुका था लेकिन जब सुरक्षा बलों ने उनके खिलाप कठोर और धंडातमर करवाई की तो यह सिर्फ 90 अब्य जिलों में सिमट कर रहा गया है महदै सुरक्षा बलों को मानव अधिकारों का पाठ पढ़ाने वाले मैं अपने पक्षित सासियों से पूछना चाहता हूं कि जो कारगिलियों के बाद पकिस्तान के लवारी सहिनिकों के सवों को उनके धर्म के अंसार दफनाया वो ह है हमारे सुरक्षा बल जो कास्मीर के स्कूली बच्चों को दुस्मन की गोलियों से बचाने के लिए बुलगपुर जैकेट बन जाते हैं और अपने परिवार अपने समाज अपने देश के प्रती समर्पन का भार लिए हुए भी जो इस देश में सांती और अमन कायम करते ह है वो है भारतिय सुरक्षा बल मेरे साथियों हम सैनिक भी इंसान हैं हम भी मानव अधिकारों का सम्मान करते हैं लेकिन राष्ट की सुरक्षा के साथ समझता नहीं कर सकते महोदय केंद्री एग्रियम अंत्राले द्वारा संसत में पेस आंकडों के मुतावित वर्स 2014 में ज अपसी और 2018 में 91 जवान सहीद हुए हमारे देश में 1993 से लेकर अब तक लगवग 8,390 आतंकवादी और उग्रवादी हमने हो चुके हैं महोदय पूरा देश जानता है कि एद की छुटी के लिए जा रहे सेना के जवान औरंग जेब को आतंकियों ने अपरण कर निर्दैता पुरुवक खात्या कर दी तब तो किसी ने भी औरंग जेब के मानो अधिकारों के लिए आवाज नहीं उठाई वही खुखार अतंकवादी अफजल गुरू को कानूनी प्रक्रिया के तहत फांसी की सजा दी गई फिर भी हमारे देश के प्रतिष्ठी सिक्षर संस्तानों म प्रावड को लंका में घुस कर मारा था मुणी राम के अन्याई संबना नरहार नहीं सकते जो रच रहे सडयंत्र उन्हें क्या घुस कर मार नहीं सकते महदर मैं अपने विपक्षी साथियों से पूछना चाहता हूं कि जब आतंकवार्दी हम पर अंदादूंद गोली बार साते रहें और उन्हें प्यार बाटते रहें नहीं महोदय नहीं प्यार और सम्मान तो वहां बाटना चाहिए जहां से वापसी की उमीद हो महोदय मैं यह नहीं कहता कि मानव अधिकारों का अनुपालन नहीं करना चाहिए लेकिन वे लोग जो मानव अधिकारों का दूरपयो कर दो का